हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। आज है फरवरी की सत्रह तारीख, शाम का समय है। बहुत सारे काम करने जा रही हूँ, बहुत सारा काम हो भी गया है। तो आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करूँगी परमानेंट जो हमारे इनडोर प्लांट होते हैं उन पर किस तरह से खाद वगैरह देना चाहिए और किस तरह से उनको रीपॉट करना चाहिए, यही सारा चीज़ है। तो वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहें। पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें मेरे चैनल को। तो ये देखिए मेरा जिग जैग प्लांट है, इसकी प्रूनिंग करूँगी। और ये जो सारे प्लांट मेरे आप देख रहे हैं, अरेलिया है और मिनी रबर प्लांट है और भी बहुत सारे हैं। इन सबको मैं गुड़ाई करूँगी और फर्टिलाइज़र ऐड करूँगी। जिसकी रूट प्रूनिंग की ज़रूरत है उनको रूट प्रून करूँगी, ब्रांच प्रून की ज़रूरत है उनको ब्रांच प्रून करूँगी फ्रेंड्स। तो आज मैं यही सारा काम करने वाली हूँ। और ये मेरा अरिका पाम है, लगभग तीन साल पुराना है। और देखिए ये इसी पॉट में लगा हुआ है, तो इसको मैं डिवाइड नहीं करूँगी, सीधा इसका रूट प्रून करके वापस इसी पॉट में शिफ्ट कर दूँगी। ये मेरा अम्ब्रेला प्लांट है, इसको सफलेरा बोलते हैं। तो इसकी मैं गुड़ाई करके इसमें भी फर्टिलाइज़र ऐड कर दूँगी। और ये क्रोटोन है, क्रोटोन में भी मुझे गुड़ाई करना है। और बहुत सूख गई है मिट्टी, मैंने बहुत दिनों से इन पर पानी नहीं दिया है। और ये देखिए ड्रेसिना की वैरायटी है, ये दो कलर के हैं मेरे पास। ये देखिए मार्जिनाटा ऐसा नाम है इसका, ड्रेसिना मार्जिनाटा। देखिए इसको भी थोड़े से बड़े पॉट में, पॉट में शिफ्ट करूँगी। और ये मेरा टर्टल वाइन है, सोच रही हूँ इसका एक हैंगिंग बास्केट भी तैयार कर लूँ आज। तो ये सारा मेरा काम रहेगा आज। और यहाँ पर देख सकते हैं, ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो बर्ड हाउस मैंने बनवाया था, आप लोग से शेयर भी किया था, तो इसमें गौरैया के बच्चे रहते हैं। गौरैया पक्षियों का ये घोंसला बन चुका है। और ये देखिए इसको भी मैं आज रिपोर्ट करूँगी। ये हमारा जो क्रिसमस ट्री है, और ये अरिका पाम को मैंने दो तीन महीने आप लोग से शेयर किया था, जब मैंने डिवाइड किया था तो तीन पॉट मैंने तैयार किए थे एक पॉट से। तो और ये चाइन, चाइना पाम है, तो चाइना पाम पर देखती हूँ यदि आज समय मिलता है तो ये इसका भी काम करूँगी रूट प्रूनिंग का, नहीं तो फिर कल होगा। कुछ प्लांट्स पर काम मुझे कल करना होगा, क्योंकि अभी शाम के चार बजे हैं, लगभग दो घंटे तो मुझे लगेंगे ही इन पर सब काम करने के लिए। और ये क्रोटोन है, तो सभी पर मुझे आज खाद अप्लाई करना ही है और कुछ काट छाट भी करना है, ख़राब पत्ते हैं उनको हटाना भी है। तो ये काम बहुत ज़रूरी होता है फरवरी मंथ में। हमारे जो जितने भी परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट होते हैं, परमानेंट जो हमारे इनडोर प्लांट होते हैं, समर में फ्लावरिंग करने वाले प्लांट होते हैं, उनको तैयार करना बहुत सारा वर्क हो जाता है। तो देखिए मैंने खाद लिया है, वर्मी कंपोस्ट है, उसमें मैंने सी वीड डाल दिया है और नीम की खली डाल दिया है, बस यही चीज़ है। और यदि आपके पास केवल वर्मी कंपोस्ट है तो सिर्फ वर्मी कंपोस्ट से भी काम चल जाता है या फिर गोबर की खाद से। तो ये बस थोड़ा सा मिट्टी को इसकी गुड़ाई करनी है पॉट की। और ये अरेलिया का प्लांट है, पिछले साल मैंने इसे कटिंग से ऐड किया था। कटिंग से बहुत जल्दी ग्रो होने वाला प्लांट होता है ये अरेलिया का। अरेलिया में बहुत सारी वैरायटी है, चार वैरायटी तो मेरे पास ही है, जिसमें से ये देखिए वेरीगेटेड है, बहुत खूबसूरत लगता है ये। और इसकी भी कटिंग तीन चार रेडी हो गई है, मैंने मानसून के सीज़न में लगा रखा था, तो ऊपर टेरिस पे इसकी कटिंग रखी हुई है। तो क्या करना है, मिट्टी की गुड़ाई कर लेना है और मिट्टी को पूरा साइड में रख देना है, साइड में ऐसे इकट्ठा कर देना है फ्रेंड्स, देख रहे हैं इस तरह से। तो ऐसे ही मैं सभी जिनको रूट प्रूनिंग की ज़रूरत नहीं है, रिपोर्टिंग की जिसको ज़रूरत नहीं है, उनको इसी तरह से आपको खाद देना है। देख रहे हैं, थोड़ा सा गड्ढा बना लेना है साइड में, मिट्टी को हटाकर एक किनारे रख कर, और उसके बाद दो मुट्ठी, एक मुट्ठी इधर देंगे और उसके बाद क्या करना है, उधर जो हम मिट्टी रखे थे उसको इस तरफ ले आना है। ये देखिए इस तरफ ले आएंगे और उस तरफ फिर से हम थोड़ा सा गड्ढा बना लेंगे, ये देखिए इस तरह से। और एक मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट जो हमने फर्टिलाइज़र तैयार किया है वो उसको यहाँ पर डाल देंगे। तो केवल गोबर की खाद से भी काम चल जाएगा, केवल वर्मी कंपोस्ट से भी काम चल जाएगा। और यदि आपके पास ये सारी चीज़ें हैं जैसे कि सीवीड, नीम की खली और एप्सम सॉल्ट और बहुत सारे फर्टिलाइज़र होते हैं, यदि आपके पास है तो आप उसमें ऐड कर सकते हैं, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, केवल वर्मी कंपोस्ट भी बहुत अच्छा काम करता है। तो ये हमारा हो गया। अब ये हम इसमें पानी दे देंगे क्योंकि बहुत सूख गई है मिट्टी, मैंने तीन चार दिनों से इनमें पानी नहीं दिया था। तो पोर्च में रखे हुए हैं सारे जो मेरे इनडोर प्लांट है, और क्रोटोन और कोलियस ऊपर में है टेरिस पे, तो इन पर ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाती मैं। तो आज मैंने सोचा आज तो इन पर काम मुझे करना ही है, चाहे कितना भी शाम हो जाए, रात हो जाए, तो आज मैं बहुत सारा काम निपटाने वाली हूँ फ्रेंड्स। सारा चीज़ तो आपसे शेयर नहीं कर पाऊँगी। तो देखिए ड्रेनेज होल के निकलते तक पानी दे देना है। बहुत खूबसूरत प्लांट होता है अरेलिया। और ये देखिए एक और है अरेलिया की वैरायटी। और ये देखिए हमारा आ, मिनी कामनी है, ये टेबल कामनी बोलते हैं इसको। मैंने तीन चार महीने हो गया है इसको लाए हुए, पचास रुपए में लाई थी मैं, एकदम छोटा सा प्लांट था, थोड़ा सा बड़ा हुआ है ये। तो इसको तो मैं इसी में रहने दूंगी, बस इसमें थोड़ा सा फर्टिलाइज़र ऐड कर दूंगी। तो ये टेबल कामनी भी बहुत खूबसूरत लगता है, हमारा सेमी शेड में चलने वाला प्लांट है ये भी। और मुझे बहुत दिन से इसका शौक़ भी था। तो हमारे यहाँ तो काफ़ी महंगे मिलते हैं, जो भैया आते हैं नर्सरी वाले, वो तो इनको लगभग सौ, डेढ़ सौ रुपये मिलता है इस इस साइज़ का और बड़ा है तो फिर और महँगा। और ये मेरा एग्लोनिमा है तो एग्लोनिमा भी मेरे गार्डन में लगभग दो दो साल से है, दो तीन साल हो रहे हैं एग्लोनिमा के प्लांट मैंने ऐड किए थे। उस समय मैंने एक प्लांट एक सौ पच्चीस रुपये में ऐड किया था, दो प्लांट मैं लेके आई थी ढाई सौ रुपये में। लेकिन अभी आप इसे लेने जाओगे तो एक एक प्लांट लगभग दो सौ से ढाई सौ, तीन सौ रुपये तक इसकी प्राइस होती है फ्रेंड्स। और लिपस्टिक एग्लोनिमा और ये देखिए स्नो वाइट तो बहुत महँगे मिलते हैं। ये देखिए ये स्नो वाइट है, तो इसका अभी देखिए डिवाइड कर सकते हैं, बहुत सारे नीचे से नए नए प्लांट्स निकलते रहते हैं, तो इसको आप डिवाइड करके एक प्लांट से कई सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं और कटिंग भी इसकी लग जाती है बहुत इजीली। तो इन पर आज मैं काम कर लेती हूँ, इसी को मैं आपसे शेयर कर लूँगी और बाकी जो मुझे अरिका पाम वगैरह सब पर जो काम करना है वो नहीं कर पाऊँगी शेयर। और रूट प्रूनिंग तो मैं वैसे ही करती हूँ जैसे मैंने अपने फ्लावरिंग प्लांट पर किया था, नीचे से कट करती हूँ रूट को और साइड साइड से रूट को कट करके वापस उसी गमले में शिफ्ट कर देती हूँ। तो देखिए ये हमारा एग्लोनिमा का प्लांट इतना सारा निकल गया है। अब इसको मुझे लगाना होगा। बहुत सारे पॉट की ज़रूरत हो जाती है तो सोचती हूँ दो दो प्लांट ही लगा दूँगी एक एक पॉट में। और भी हैं, एक बड़ा वाला भी है, जैसे जैसे कि ये वाला देखिए एक एक मैंने लगा दिया है एक एक प्लांट को एक एक छोटे छोटे पॉट में। और ये छः छः इंच के पॉट हैं। उसके बाद भी देखिए ये सारा बचा हुआ है और और भी है और दिखाती हूँ मैं, बड़े गमले में और भी लगे हुए हैं। इस तरह से जो आठ इंच का गमला है मिट्टी का, उसमें भी लगा हुआ है। तो इनमें भी मैं लगा दूँगी। दो मिट्टी के गमले आठ इंच के खाली भी हुए हैं, तो इस प्रकार से चार गमले तैयार हो जाएँगे आठ इंच वाले। तो देखिए ये मेरा मदर प्लांट है, देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये मदर प्लांट है। तो इनमें भी नीचे से चार प्लांट निकल गए हैं और ये वाला इसका मदर प्लांट है स्नो वाइट का। तो इनको भी मैं देखती हूँ निकाल के कि किस तरह से इसके प्लांट हैं। और ये देखिए इस तरह से इसमें भी पप्स निकल गए हैं नीचे से, तो इनको भी हम अलग कर सकते हैं चाहें तो। ये देखिए इस तरह से आसानी से तोड़ना है और फंगिसाइड पाउडर ऐड कर लें ताकि किसी तरह से फंगस वगैरह का अटैक ना हो। और देखिए इस तरह से भुरभुरी मिट्टी होनी चाहिए, एकदम वेल ड्रेन मिट्टी होनी चाहिए। एग्लोनिमा जैसे प्लांट होते हैं हमारे, इनडोर प्लांट होते हैं, सारे प्लांट की मिट्टी अच्छी भुरभुरी बनानी चाहिए। और ये देखिए इतने सारे प्लांट्स बन गए हैं, देख रहे हैं बहुत सारे। तो सोच रही हूँ अब क्या करूँ मैं, अलग-अलग पॉट में शिफ्ट करूँ कि एक में लगाऊँ।
इतने सारे प्लांट को ज़्यादा कलेक्शन रखने से फिर देखभाल भी ज़रूरत हो जाती है फ्रेंड्स, ज़रूरी हो जाता है। और जब हम किसी प्लांट को ग्रो करते हैं और उस पर ध्यान नहीं देंगे तो फिर हमारा प्लांट फिर हेल्दी नहीं रहता। तो कम कलेक्शन रखना मुझे ठीक लगता है, अब ज़्यादा कलेक्शन नहीं करूँगी। कम कलेक्शन रखें और अच्छे हेल्दी रखें अपने प्लांट को, वही ज़्यादा अच्छा होता है। फिर भी देखिए इतने सारे प्लांट्स लगकर रेडी हो ही गए। ये देखिए हैंगिंग में भी मैंने लगा रखा है और कोकोपीट में पता नहीं चलेगा कि नहीं चलेगा, इसको भी मैं एक हैंगिंग में डाल देती हूँ इस लिपस्टिक एग्लोनिमा को। तो ये कोकोपीट वाला बास्केट है और देखते हैं चलता है कि नहीं चलता, नहीं चलेंगे तो फिर वापस दूसरे गमले में लगा दूँगी। और यहाँ पर देखिए ये पॉट नहीं था इसलिए मैंने हैंगिंग में लगा दिया दो प्लांट को। और भी बहुत सारे काम हैं जो मुझे करने हैं, अभी मैं करूँगी। तो आज की वीडियो में यही सब शेयर करना था। किसी दिन मैं पोर्च ओवरव्यू में आपसे शेयर कर दूँगी और सब प्लांट्स पर जो जो काम मैंने किए हैं, कैसे दिख रहे हैं उसके बाद। तो आज की वीडियो में यही शेयर करना था। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Happy gardening, bye, thank you.